नमस्कार दोस्तों मैं आज याँका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने चैनल को लखल व्लॉक्स पे और आज हम जा रहे हैं गो करना जो कि करनाटका में सित एक बहुत ही पुर्सिद मंदिर है और जिसके एक बहुत ही सुन्दर कहानी भी है कथा भी आप कह सकते हैं इसके बारे में आपको मैं आगे वीडियो में प्रिता हूँगा और अभी हम गोवा से निकले हैं सुबा के सब चार बजे बो करना किया और जो करना कमें पढ़ता है और इसमें एक आड़िश दा रहे हैं हमारे राहूल भाई जो कि उत्राखन से हैं वो भी पार्ज हैं हम अब देख सकते हैं वह उती अंधेरा हैं सब चार बजी और अंधेरे में गाड़िश दाना बहुत मुश्किल का काम भी वाता हैं तो दावर वाई जैसे कि मैने प्रफरकन से हैं पाहड में गाड़िश दाने हैं तो एक्सपर्ट हैं तो यह नहीं हम अपने साथ लाएं गा कर दिये सुबा भी होगी अब तो और देख सकते हैं कितने अच्छा रास्ता है और कितने अच्छे ग्यूल देखने को मिर गां है बहुत यह अच्छे को कुनट के पेड़ हैं हाइवे पूरा साब सब कुछ दोस्तों जैसा कि आप सभी देख सकते हैं हमारी गाडी के एक टाय कर रहाय सों गाडी का टेजंग कर्के आगे कि और निकलेंगे अपनी जornie की ओर कड़्ना की और दिखिए आप कि इसHHH करें मृक ढेंद्र है किम दे जैसे की आते हैं तो एक्छा ये न convention को नहीं मिलेंगे और साथ में उख सब जगा पर बहुत ही जारे देखना को मिलेंगे और यहां की लेंग्वेज और यहां की जो रिटन भाशा भी है वो भी बहुत डिफेंट है जो कि हमको पढ़ने में बहुत मुश्किल होती है इसलिए एक दोस्त हमारा करनाटका से भी है तो ट्रीक मेरसा जा रहा है तकि हमें महाँ प्राब्लम नाए है अगर आप करना चारे कोग करना है तो पही। क्रींख आपटानी बढ़ते हैं उस सम्में पे लैंडेशी बहुत ज्यूदबनी और जिसे भी तो पी हिकई हो सकता है अगर आप नसौ जार के लिए है आनई propose क्ति जा रहे हैं जैसे बजा रहे हैं पूरी सोग्षा के साथ जाएं ताकि आपको राकिक हम देखो कुछ ना हो और अप अच्छा से दर्शन करके घर वापस लग सकते रास्ता आप देख सकता है कितना अच्छा है और यह देख के आगया आप तैनल देखने का मिले होगी हें साथ मैं मैंने टनल देख नहीं वट देख रहे हैं है या आप कैसी टनल है और यह टनल है बिरत कुल मेर को टोल्ट सिम्लर लग रही है जैसे मलाली के ओड जाते है ना तो कुल्लू मैं Deck閉ने यह सिमिलर ऐसी तनल वह भी सेम ऐसी है ऐसा लगता है ऐसे पुरा पाहद के अंदर से ग्रेविंग की गई है सिमिलर वैसी यह टनल लग रही है और बहुत ही मजार आजिए नो इस वैड पर और देख सकते हैं आप टनल से बाहर निकल के कितना अच्छा दूश्य किया है कितना अच्छा व्यू देखने को मुक्त मिल रहा है और यह दिखे आगे एक और सिमिलर टनल हमें देखने को मिल रही है स lookin के जाशा है ऐसे मेनाली के और जा रहे हैं साब पानी भी बेरा है तनल भी है सकते हैं और तीन से चार गंटे का को से तंड़ के टाइमड करता है के आप कैसा युड कर थे आप कि सुपीड पर कर त्मक रहा है और गुगल मैप के हिसाब से तीन घंटा बीस मिनित कर अब को टाव आपको थे मुलता है अगर कहिं ट्रैसीक है तो वह प्लेट हो सकते हैं कि लैंस लैड हुआ है तो वह प्लेट हो सकते हैं इसलिए according to my opinion तीन से चार घंटे जैसे हमारे बेच में तैर किया भी कम होगी थे तो टैर भी चेंज़ किया तो सब्सक्राइब रुखेंगे भी आप ख़ड़ा खाना भी खाएंगे हैं रिफ्रेश होंगे भड़ा चार गंटे तक का टाइम आपको यहां लएगा गूर न पहुंचने के लिए और यह दिखिए हम यह हाईवे से अदर गाउं के और ले लिया है एक्ट्र कि अब पानी देखने को मिल रहा है बट अगर आप गर्मी के मौसम आएंगे तब यहां देख सकते हैं कि कैसे नमक की खेती लोग करते हैं तो फाइनली अब हम पहुंचे हैं गो करना में यह दिखिए मैं गाड़ी पार्किंग पर लगा दिया और अब हम आगे जा रहे हैं मंदिर के और यहां पे आपको साफ मैसाइड में समुद्र भी देखने को मिलेगा जहां पे अभी मौन सुन के टैम पे बारिश जाता होती है तो वाटर लेवल बढ़ जाता है तो आपको पानी के अंदर जानी कहने मत नहीं होगी यह आप देख सकते हैं थोड़ा में जिक से कि कैसा देखते हैं समुद्र पिरार यहां पे एंक्री बंद की गई है कि आजकल मौन सुन के टैम है तो वाटर लेवल हाई है और यहां अजनर भी लगा रहा है देखिए और यह भी फोटो शूट कर रहे हैं राल भाई और बागे सब भी और यह मार्केट में हम पाउंच करें हैं देख सकते हैं यहां को मार्केट है कड़े मसाले हैं अगर आपको काकी देखना के मिलूंगे आप है और यहां से आप कि उटवन है कि खञे ये देखिए है याँ की मर्की कंड 활 पर्फानवाँ खोढ़ा मुश्किला महां रही हैं यह दिखिए यहां भी लिखात कउम प्लैक्स महां कि हम स्काट का— मुsmil Алत एंव मैं यह का सब्लेगर हो से प्लने नियुक्ट है जहां के जैना अलाउट्म नहीं होबी जाने के लिग के लिए आतने ही जासा का calling कि मोंच्रूण है इसलिए आतने ही मुझा सुस्क्राइब बाXT यह दितने अर्फ शरफिच्च दितानेे और अग हम पॉंच से मंदिकर ब्लू पास सामने आप देख सकते हैं मंदिर का मेंडेर हैं जहां से एंट्री मिलेगी हमें चलते हैं दिखते हैं अंदर क्या है कैसा है मंदिर कैमरा अंदर में मंदिर में अलवर नहीं होगा तो जितना हम पौद करते हैं करके आपको दिखा देंगे तकि आप अगर करना तक आते हैं तो पार वो करना जुरूर आए काफी एक धार्णुक और पॉसिद स्था रही है और चलिए चलते हैं अंदर देखते हैं क्या है हाथ मुद्धों के सब्सक्राइब हम चलिए अंदर किया और यह देखिए कंड़ में लिखा है कैमरा नॉट अलाउड और यह यह नंदी बैल यहां में दिखने तो मुझे यहां पर वीडियो नॉट अलाउड लिखा है बटां फिर भी निकार लेंगे पिंके अभी स्क्यूर्टी मुझे यहां दिखने ही रही है और यह मंदिर के भार का दृश्य है एक्चलि गो करना की एक स्टोरी है कि रावन जी जी थे शिव जी के बहुत परम भक्त थे और बहुत बड़े ग्यानी थे तो शिव जी जी को अपने साथ शिरलंका ले जाना चाहते थे शिवलिंग की रूप तो शिरलंका ले जा रहे थे तो शिव जी वानन को कहा ठीक है तो मुझे ले तो जाओगे और अगर तुम नई शिवलिंग को कहीं पे भी बीच रास्ते में रख दिया तो यह वहीं विस्थापित हो जाएगी तो रावन को कैसा रोका जाए परम बल्वान परम महाग्यानी की रावन को कैसा रोका जाए उस पे विश्णु जी ने गनाई जी के साथ मिलके एक प्रत्रिय बना की रावन को कैसे रोका उन्होंने क्या किया अपने सुदर्शन चेकर से सुरज के आगे छोड़ दिया जिसे की रावन को लगा कि शाम होगी और रावन जी तो परामभक ठहरे सुबाशन पूजा करने वाले ठहरे तो उन्होंने सोचा कि शाम होगी आप तो पूजा का समय हो गया तो शिवलिंग को नीच रख होंगा तो विस्थापित हो जाएगी तो मैं क्या करो तो इतने में उनको सामने दिख आपसे ले लूँगा और एक शर्ट पर लूँगा इसका मैं जितनी देर तक संभाल पाऊंगा मतलब उठाप आपको उतनी देर ठीक हैं उसके बाद मैं आपको तीन आवाज बताएगा अगर तीन आवाज लगाने तक आप नहीं आए तो मैंसे यहीं छुट रावन जी ने पारों आपकड़िया उसमें क्या है रावन जी गुस्सा हो गया और शिवलिंग उनसे ले लिया और गुस्सा होगे कि तुम्हें मेरी पूर्या भंग कर दिया ठीक है तो शिवलिंग उनसे ले लिया और फिर उनको मारने के लिए पीछे लड़र शिवलिंग नहीं छोड़ नवदूर्गा नौदेवी का रूप है गौरी जी का मंदिर भी यहां पे है अब जहां शीव रहेंगे वहाँ परवेती तो रहेगी और जब उन्होंने विस्थापित होगे आप तो गो करना कि साब नहों होगे और फिर जब वो गनेश जी को मारने के लिए भाड़े तो थो गो करना मंदिर बना है उसके बाद रावन जी ने बहुत कोशिश की कि शीवलिंग को उठाए अपने साथ ले जाए पर में नहीं ले जा पाई तो और तारके को बहुत कोशिश की बट कुछ अंश तूपड़े ही वो लेता है बागी का जो शीवलिंग है पूरा को पूरा और अंधर में मंदिर में वैसे ही है अभी भी उसी सेम स्कुटी में और अगर आपको में मंदीर में एंटर करना है उसके लिए आपको अपने सारे कप्रे बलग पर उतारके धूती पहन के अंदर जाना पड़े यहां पर मैं आपको इसपर लिखा भी होगा, के अंदर में है और उपर कुछ नहीं खाएं के मंदिर के अंदर एंटर करना है और इस मंदिर में इतना प्रवेतर है यह मंदिर कि इसमें फॉर्ट नर्थ लोग्ज रहे हैं वह भी अलवड नहीं है यह देखिए साब में आप बोर देख सकते हैं इस पर लिखा है कि नो पैंट्स नो को जामाज ओनली धोती डालके ही आप अंदर जाएंगे कंड़ में लिखा है मुझे भी समझनी आया है वह बट साइम के थ्रू हमने समझा है और अभी में मंदिर में हम कैमरा नहीं ले जा सकते तो मैं आपको भार से सब दिखा रहा हूं यह दिखिए शुजी की एक और एक शिवलिंग से के यहां पे स्थापित है जैव शेव शंबू फर तिल कवरा के आगे चलेंगे बढ़ाएंगे आगे के और मंदिर के टाइमिंग है सुबा आठ बजे से दिन के दो बजे तक और शाम को फिर पांच बजे से रात के आठ है नो बेस तक जो भी एक टाइमिंग इस मंदिर की प्रवित्रता को बनाये रखने के लिए यहां पे बनाये गया है कि अंदर आपको लो क्यामरा से अराउड और दूसरी बार से सिर्फ लूंगी पहन के ही आपको अंदर दाना मतलब धोती पहन के ही बाकि किसी भी बस्तर में आप मंदर में नहीं कर जबते और देखिये बोर पे में लिखा है और बाकि कंदर में लिखा है वह होता हमें समझ नहीं आएगा और यहां पर एक और चीज मैंने देखी कि जितने भी यहां के मंदिर है वहां पर अगर आपको कैश नहीं देना है पंडित को ब्राइब नहीं करना है पूजा अंदर करने के ल जो तरीका है और यह अब हम बाहर आगे है यह वो मंदिर है अभी तिलाल बंध है यहां पर दुनेश जी की सेम स्थिति में जब रावन जीनों ने मारत है सेम स्थिति में अंदर प्रतिमा है अभी हम नहीं दिखा पाएंगे कि बंधिर बंधिर बंद पड़ा है तो यह देख गो करना की कहाने तो इस वीडियोम में सिर्फ़ इतना ही अमृद करता हूं कि आपको यह गोर्ना का जो वीडियो है अच्छा लगा होगा इसकान यह एक लगी होगी और अगर आप कर मकश थह आएं तो बोकरना जिरूर जांगे मैंने आपको विता दी है कि अग्यृ, आप पांच वे से आपके आउड जासके और ध्यान रहे इस मंदर इन आपको सिफ लूंगी प्रहन के ही जाना है और कोई वस्थ पर में और अंदर जो मेल मंदिर है उसमें कैमेरा लाउड नहीं है तो इस बात इन बातों का ध्यान रखें मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले और अगर आप चैनल पे ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं आदे आपके लिए और वेसे धेर सी वीडियो लाता रहूँगा तब तक लिए अपना ख्यार रखे जैहिंद जैश्यूराब